PCS करण न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है PCS करण न्यूज में जर्चा का विश्य है World Blitz Chess Championship 2022 हाल ही में पूर्व भारतिये विश्व रैपिट शत्रंज चैंपियन कोनेरू हमपी ने FIDE विश्व ब्लिट्स शत्रंज चैंपियनशिप के महिला वर्ग में रजत पदक जीता उन्होंने 12.5 अंकों के साथ कजाकस्तान की स्वंड पदक विजेता विबिसारा बाला बायेवा से सिर्फ आधा अंक पीछे रहते हुए दूसरा स्थान हासिल किया उन्होंने इससे पहले 2019 में विश्व रैपिट शत्रंज चैंपियनशिप जीती थी जान लेते हैं विश्व ब्लिट्स शत्रंज चैंपियनशिप 2022 के बारे में इसका आयो जन कजाकस्तान के अल्माटी में 26-30 दिसंबर 2022 के बीच किया गया इस प्रतियोगिता में नौर्वे ग्रांड मास्टर मैगनस कालसन ने 16-21 के स्कोर के साथ पुरुष वर्ग में स्वन्द पदक जीता वह रज़त पदक विजेता ही कारुना का मूरा से एक अंक आगे रहे यह उनकी छटी जीत थी इससे पहले उन्होंने मौसको 2009, दुबई 2014, रियाद 2017, सेंट पिट्स वर्ग 2018 और मौसको 2019 में विश्व ब्लिट्स का खिताब अपने नाम किया था हालाकि इस प्रतियोगिता में कोई भी भारतिये पुरुष खिलाडी शीष्ट दस में जगहन नहीं बना सका वही पी हरी कृष्णा तेरह अंक के साथ 17 वे स्थान पर जबकि निहाल सरीन 18 वे पायदान पर रहे